स्वागत है आपका Gyapan Academy के इस geography के क्लास में और आज का क्लास बहुत ही शानदार होने वाला है। अब पढ़िए वही जो एग्जाम में आएगा, ये दिमाग में बैठा लीजिएगा, बाकी फालतू की चीज़ें नहीं पढ़ना है क्योंकि आपका एग्जाम बहुत करीब है बाबू। और इस हिसाब से आपको इतना अच्छा शानदार तैयारी करना है कि आपका मार्क्स आपके एरिया में टॉप ऑफ द बेस्ट होना चाहिए, क्योंकि आपको देखो किसी को बताना नहीं पड़े, लोग जान जाए कि हाँ आपका मार्क्स बहुत अच्छा है, इतने अच्छा तरीके से मेहनत करना है। यहाँ देखिए हम लोग सेशन को शुरू करते हैं। इस लेसन में पूरा का पूरा आपको देखो क्वेश्चन पर ये मत जाइएगा कि क्वेश्चन कितना है, पहले आपको ये समझिएगा एक क्वेश्चन हम दे दिए, उसके नीचे जो एक्सप्लेन किए हैं ना उसको याद रखिएगा, ठीक है, क्योंकि उससे ना तीन चार पांच क्वेश्चन हमेशा बनेगा। एक क्वेश्चन में पांच क्वेश्चन, यानी कि एक क्वेश्चन से पांच क्वेश्चन आपको बना लेना है, ठीक है, याद होना चाहिए। और ट्रिक बड़ी शानदार शानदार है, बहुत ही मजेदार है, यहाँ समझिएगा। अब देखिए हम लोग क्वेश्चन को शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए और प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि लाइक के बटन को दबा दीजिए, ठीक है। यहाँ देखिए विश्व का दूसरा सबसे बड़ा सड़क का जाल किस देश में है भाई? आपको पता होना चाहिए कि हर देश में सड़क है, हर देश में सड़क है कि नहीं, लेकिन सबसे ज्यादा सड़क कहाँ पे है? तो सबसे ज्यादा सड़क अमेरिका में है, लेकिन भारत आता है दो नंबर पे। कितना नंबर आता है? इंडिया। तो यहाँ पे हम पूछे हैं दूसरा, तो अपना प्यारा सा इंडिया हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ देखिए, यहाँ पे वैसे लिख भी दिए हैं और ये क्वेश्चन यही तो बोल रहे हैं, एक्सप्लेनेशन देखना है आपको। भारत में कुल सड़कों की लंबाई 2016 और 17 में देखा गया तो चौवन पॉइंट आठ लाख किलोमीटर था, यानी पूरे भारत में चौवन पॉइंट आठ लाख किलोमीटर क्या था, सड़क की लंबाई था, जिसमें विश्व का सबसे बड़ा सड़कों का जाल है USA, United State of America, ठीक है। अब यहाँ देखिए बहुत ही मजेदार इस क्वेश्चन, देखिए ये क्वेश्चन मैं गारंटी दे रहा हूँ बाबू कि इसको आएगा, रट लीजिए, और इसका ट्रिक बड़ी शानदार है। यहाँ देखिए दिल्ली और अमृतसर के मध्य राजमार्ग को क्या कहते हैं? अब कहेगा सर ये दिल्ली जो है और अमृतसर है, ये सड़क कहाँ से बना? तो यहाँ देखिए दिल्ली और अमृतसर, डायरेक्ट अमृतसर से एक था शेरशाह सूरी, शेरशाह सूरी व्यापार के लिए इधर से अफगानिस्तान के काबुल होते हुए और डायरेक्ट कोलकाता को एक जोड़ दिया था, ठीक है, एक रोड बनाया था जिसे एक जीटी रोड यानी ग्रैंड ट्रंक रोड कहते हैं। लेकिन जब अपना देश आज़ाद हो गया उसके बाद से जानते हो क्या किया, पाकिस्तान वाला सड़क को ये हटा दिया गया और हटाने के बाद यहाँ पंजाब के अमृतसर से लेकर के, ठीक है, और यहाँ कोलकाता है ना, तो बीच से इसको तोड़ दिया गया। तो अमृतसर से दिल्ली एक रोड हो गया और दिल्ली से कोलकाता एक रोड हो गया। तो अमृतसर से दिल्ली को N H one national highway one कहते हैं और, और दिल्ली से कोलकाता को एन एच टू कहते हैं। तो यहाँ पे है दिल्ली से अमृतसर, यानी ये वाला एन एच वन राष्ट्रीय राजमार्ग वन कहते हैं। अब इसका ट्रिक क्या है, क्वेश्चन पूछेगा कि डायरेक्ट पूछेगा ग्रैंड ट्रंक रोड किसने बनवाया, ठीक है। तो यहाँ पे ट्रिक आप देख सकते हैं, एक ट्रिक क्वेश्चन आपको मिलेगा और नहीं लिखे हैं तो आपको फिर से दोबारा हम ऐड कर देंगे, ठीक है। ग्रैंड ट्रंक रोड शेरशाह सूरी ने बनवाया था, अमृतसर से कोलकाता था जिसको दो खंडों में बांट दिया गया, अमृतसर से कोलकाता जिसको दो खंडों में बांट दिया गया है, ठीक है। अब यहाँ देखिए, यहाँ पे लिख दीजिए अमृतसर से दिल्ली एन एच वन और एन एच टू। एक ट्रिक याद रखिएगा, ट्रिक है यहाँ पे लिख रहे हैं, देखिए ससुर की ट्रक, कोलकाता से, किससे? कोलकाता से अमृत पी के नाच रही है, याद रखिएगा, अमृत पी के नाच रही है, नाच। अगर ये आप याद कर लेंगे तो आपको देखिए ससुर से हो जाएगा शेर शाह सूरी, ट्रक से हो जाएगा ग्रैंड ट्रंक रोड, ठीक है, अमृत कोलकाता से, तो कोलकाता तो यानी कि ससुर यानी Sher Shah Suri grand trunk road बनवाया था और कोलकाता से अमृतसर बनाया था। और जो नाच वर्ड है ना, नाच रही है, तो जब नाच हम लोग ऐसे लिखते हैं ना और च, इसको हटा दें नाच, तो एन से नौ और यहाँ पे लिखिएगा एच, एच से कुछ देर के लिए च मान लीजिए अगर, तो एन एच, तो एन एच वन और एन एच टू हो जाएगा। वो हम आपको Telegram channel Gyapan academy official पर देख लीजिएगा, उसका ट्रिक आपको अवेलेबल मिल जाएगा। जैसे ही वीडियो अपलोड होगा थोड़े देर के बाद से आपका ये पूरा का पूरा, अगर आप चाहते हैं कि ये नोट्स आपको मिल जाए, ठीक है, तो आपको अपलोडेड वहाँ पे मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पे। ये देखिए, नागपुर सड़क योजना किस वर्ष बनी? सबसे पहले नागपुर सड़क योजना कब बना था? तो देखिए सड़क योजना की बात करेगा, ठीक है, तो उन्नीस सौ तिरालीस। ट्रेन की बात करेगा, सबसे पहला ट्रेन, ठीक है, कब शुरुआत हुआ था भारत में? तो अठारह सौ तिरपन। देखो यहाँ भी तीन है और यहाँ भी तीन है, तो दोनों सबसे ज़्यादा इससे लोग आते जाते हैं कि नहीं? तो अठारह सौ तिरपन में ट्रेन और उन्नीस सौ तिरालीस में सड़क योजना की शुरुआत हुई थी, ठीक है। अब यहाँ देखिए, देश का सबसे बड़ा लंबा राजमार्ग, यहाँ इसको अगर देख रहे हो इस फिगर को, तो देखिए कितना सुंदर स्टार्टिंग में रोड बनाया गया था। समझिए, ये पूरे भारत में महान महान नगरों को जोड़ने वाला यहाँ पे है रोड। जैसे कि महान नगर में सबसे महान है दिल्ली की दिल्ली, उसके बाद दिल्ली को जोड़ दिया गया मुंबई से, मुंबई को जोड़ दिया गया चेन्नई से, और चेन्नई को जोड़ दिया कोलकाता से, और कोलकाता को फिर दिल्ली से। तो ये खूब अच्छा चतुर्भुज बन रहा है ना, तो इसी को कहते हैं स्वर्णिम चतुर्भुज। आपसे बोलेगा स्वर्णिम चतुर्भुज कितने महानगरों को जोड़ती है, तो चार, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता। ये महानगर राष्ट्रीय राजमार्ग जो है ये चार गो है, N H one, N H two, N H three, N H four, ये चार पाँच गो हो गया। लेकिन सबसे बड़ा लाइन इसमें कौन है, तो यहाँ देखिए, एक यहाँ से बनारसी से, उत्तर प्रदेश के बनारस से, और एकदम लास्ट में चले जाओ कन्याकुमारी, ठीक है। हम क्या बोले हैं, उत्तर प्रदेश के बनारसी से, समझिएगा, उत्तर प्रदेश के बनारसी से और कन्याकुमारी तक, इसको कहते हैं एन एच सेवन, जो कि भारत का सबसे लंबा सड़क है, एन एच सेवन। याद हुआ, एन एच सेवन, ठीक है। ये महानगर चार को याद रखिएगा तो बहुत काम करेगा। तो यहाँ पे कौन हो जाएगा बाबू, एन एच सेवन आपका आंसर हो जाएगा, सबसे लंबा है, ठीक है। अब देखिए बनारसी से कन्याकुमारी जिसकी लंबाई भी पूछेगा तो तेईस छः नौ। अब इसको याद कैसे कीजिएगा, तो पहले लिखिएगा दो फिर तीन, और इसमें गुणा कीजिएगा तो क्या आ जाएगा छः, यानी दो दो तीन छः, छः को पलट दीजिए तो क्या आ जाएगा, छः को पलटिएगा तो नौ आ जाएगा। ये है आपका पूरा का पूरा लंबाई किसका, एन एच सेवन का।
आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि एक 20 वर्षीय सड़क योजना की शुरुआत कब हुई थी। 20 वर्ष के लिए भाई प्लानिंग किया गया था 1961 में। सड़क योजना अगर नागपुर पूछे, कानपुर या नागपुर क्या दिया है यहाँ देखिए नागपुर, तो ये आप याद रखिएगा उन्नीस सौ तिरालीस ये वाला हो जाएगा। यहाँ पे देखिए अगर नागपुर वाला पूछे तो उन्नीस सौ तिरालीस, ठीक, अगर वही बीस वर्षीय पूछे तो उन्नीस सौ इकसठ। अब यहाँ अगला क्वेश्चन देखिए, आठ नंबर क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय राजमार्ग किसके द्वारा अनुरक्षित किया गया है। तो आप बताइए, सुनिए, जब पूरा का पूरा देश में अंग्रेज अंग्रेज यहाँ पे गुलामी जमा के रखे थे तो यहाँ सड़क उड़क भी नहीं बना रहा था सब, ठीक है। तो जब बाबू सड़क नहीं बना रहा था तो आज़ादी के बाद से सोचा गया कि नहीं, हम लोग को अपने देश के विकास के लिए मान लीजिए कि कहीं दूर जाना है या व्यापार करना है तो उसके लिए सड़क बनाना बहुत ज़रूरी है, तो उसके लिए सड़क बनाया गया। अब सड़क मान लीजिए कि अगर बना दी जाए तो देख रेख के लिए कोई चाहिए ना, तो सबको अलग अलग जिम्मेदारी दे दी गई। जो बड़ा बड़ा हाईवे था वो केंद्र सरकार देखती है, केंद्र सरकार माने मोदी जी, ठीक है। और जो स्टेट में होती है तो यहाँ राष्ट्रीय राजमार्ग हो जाएगा एनएच, तो एनएच नेशनल हो गया ना, तो नेशनल को केंद्र सरकार देखती है। दूसरा राजमार्ग होता है कितना, जिसको राज्य सरकार, तीसरा आपको जिला स्तर पर होता है और चौथा गांव स्तर पर होता है। तो चार प्रकार का सड़क होता है और चारों प्रकार का देखा जाता है, जिसमें पूरे भारत के सड़क को देखा जाए तो पूछा जाए कि पूरे भारत के सड़क में कितना प्रतिशत एनएच है, कितना प्रतिशत नेशनल हाईवे है, तो मात्र दो परसेंट है। ये कितना परसेंट है पूरे सड़क को, मान लीजिए कि हंड्रेड परसेंट, पूरा सौ परसेंट सड़क है, उसमें से एनएच वाला सड़क दो परसेंट है, राज्य वाला सड़क कितना है आपको चार परसेंट है, ठीक। और बात करें हम जिला स्तर का तो वो चौदह परसेंट है, और गांव स्तर में तो देखिए गली कितना कितना सड़क होता है, तो पूरे भारत में अस्सी परसेंट है, ठीक है। तो ये याद रखेंगे। क्या हम बताएं कितना आसान, दो फिर एक बताए चार परसेंट, फिर चार को बना दिए चौदह और फिर लास्ट में बना दिए अस्सी, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे इसको, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या था, हाँ तो ये तो हो गया आपका, और यहाँ लिख भी दिए हैं, ठीक है। उन्नीस सौ इक्यावन में आप सोच के देखिए कितना हम लोग डेवलप किए हैं। उन्नीस सौ इक्यावन में उन्नीस हज़ार सात सौ किलोमीटर ही नेशनल हाईवे था, लेकिन दो हज़ार पंद्रह सोलह में ये कितना हो गया, इक्याई दाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, दस लाख हो गया। कहाँ उन्नीस हज़ार और कहाँ दस लाख, कितना हम लोग आगे बढ़ गए। जब तक अंग्रेज था यहाँ कोई विकास नहीं हुआ है। पूरे देश की कुल सड़कों में राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एनएच कितना है, दो परसेंट है, ठीक है। और राज्य का बोलेगा तो चार परसेंट है, चौदह परसेंट जिला स्तर का और गांव स्तर का क्या हो जाएगा अस्सी परसेंट, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ देखिए, निम्नलिखित राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण का प्रचा सॉरी प्रचालन कब हुआ, ठीक है। तो ये हो जाएगा उन्नीस सौ पंचानवे। ये दो बार क्वेश्चन पूछा है, रट लीजिए। निम्नलिखित राष्ट्रीय महामार्ग, अब महामार्ग का मतलब क्या होता है समझिएगा, जितना भी सड़क होता है ना, इस सब सड़क की देखरेख, जितना सड़क होगा इस सब एगो ऑफिस बना दिया गया है, उसी ऑफिस का नाम है, कोई ये रास्ता नहीं है, ऑफिस को बोलते हैं क्या, महामार्ग प्राधिकरण। आपको समझाने के लिए बताएं, वैसे ऑफिस को नहीं बोलते हैं। तो ये कब बनाया गया, उन्नीस सौ पंचानवे में, ताकि किसी प्रकार का सड़क में परेशानी हो तो ये इसकी जांच पड़ताल करें, ठीक है। यहाँ पे देख भी सकते हैं, यहाँ लिख भी दिए हैं हम, ठीक है।
भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग सिर्फ सड़कों के विकास और गुणवत्ता, कि भाई सड़क में कितना क्या डाला गया है, कितना उसमें बालू है, कितना गिट्टी है, इस सब की जांच पड़ताल करता है महामार्ग करता है। सभी मार्गों का जांच महामार्ग करता है, ठीक है, याद रखेंगे आप। स्वर्णिम चतुर्भुज अभी बताए थे आपको, स्वर्णिम चतुर्भुज यही ना है सुंदर चतुर्भुज। तो स्वर्णिम चतुर्भुज सब मिला के चारों मिला के लंबाई कितनी है, तो चारों मिला के लंबाई है पाँच हजार आठ सौ छियालीस, याद रखिएगा पाँच हजार आठ सौ छियालीस, ठीक है। पाँच छः हो गया, उसके बाद से यहाँ लिखिएगा चार दूना आठ, ठीक है, पाँच हज़ार आठ सौ छियालीस, ऐसे आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, वैसे यहाँ पे देख लीजिए कि देश में चार महानगर दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता को जोड़ती है, ठीक है, N H one, N H two. अब कहिएगा सर इसमें थोड़ा बता दीजिए कि एन एच वन कौन है, तो सुनिए यहाँ देखिए, यहाँ पंजाब वाले अमृतसर से दिल्ली एन एच वन और यहाँ से ये एन एच टू दो हो गया, फिर थ्री फोर फाइव और ये आपका हो जाएगा सिक्स हुआ। सिक्स के बाद से यहाँ पे हो गया एन एच सेवन जो सबसे बड़ा है, ठीक है। इसकी लंबाई कितना है, दो तीन, तीन दो ना छः, छः को पलट दो नौ, इतना किलोमीटर लंबाई इसका है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्या क्वेश्चन कह रहा है। अगला क्वेश्चन है उत्तर दक्षिण गलियारा कहाँ से कहाँ तक है। तो आप कहिएगा सर अब ये गलियारा क्या होता है, है ना, तो गलियारा समझ लीजिए, ये मान लीजिए कि भारत हो गया, कुछ देर के लिए मान लीजिए कि ये भारत हो गया, तो गलियारा का मतलब इस कोना से लेकर के इस कोना तक, कहाँ से कहाँ तक, इसको कहते हैं, इधर पूरब होता है ना और इधर पश्चिम, तो पूरब के पश्चिम का गलियारा कहाँ से कहाँ तक, उत्तर से दक्षिण का गलियारा कहाँ से कहाँ तक। तो उत्तर में सबसे ऊपर जम्मू कश्मीर है, नीचे होता है कन्याकुमारी, तो यहाँ उत्तर दक्षिण बोला है, यानी कि ए वाला आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे देखिए तो लिख भी दिए हैं, आप याद भी कर सकते हैं कि उत्तर दक्षिण गलियारा यहाँ पे कहाँ, जम्मू कश्मीर के श्रीनगर से तमिलनाडु के कन्याकुमारी तक, इसकी लंबाई चार जीरो सोलह है। अब ये कैसे याद रखिए, चार चौका सोलह, चार का पहाड़ा याद है ना, बस इसमें चार याद रखिएगा। अब कहिएगा सर आप तो बता दिए ऊपर से नीचे, थोड़ा ऐसे भी बता दीजिए। तो ये देखिए इधर असम है और इधर गुजरात है, तो असम से गुजरात के बीच की लंबाई ये हो गया आपका पूरा पश्चिम, हाँ ये हो जाएगा पूरा पश्चिम, ठीक है, पूरा पश्चिम, तो इसका हो जाएगा छत्तीस सौ चालीस, छत्तीस और चालीस के बीच में भी चार का अंतर और यहाँ भी चार का पहाड़ा, चार चौका सोलह, तो इसको याद रखिएगा। छत्तीस चालीस हो गया चार का अंतर और चार चौका सोलह, यानी चार एक का यहाँ चार का टेबल है, तो ये आप याद रखिएगा। चार जीरो सोलह कौन सा, उत्तर दक्षिण, ऊपर से लेकर नीचे तक, और ये वाला हो जाएगा आपका ऐसे पूरा पश्चिम, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन देखिए, देखिए आज ये ज्योग्राफी कंप्लीट हो गया, बच गया आपका हिस्ट्री और एक और ज्योग्राफी, तो मात्र दो से तीन दिन के अंदर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है, उसके लिए टेंशन नहीं लेना है। भारतीय रेलवे ने, भारतीय रेलवे ने विविध संस्कृति के लोगों को एक साथ ला करके, आपको पता है ना कि भारत के जो रेलवे है वो अलग अलग संस्कृति, अलग अलग जात पात को सबको एक जगह ला करके भारत की स्वतंत्रता संग्राम में योगदान दिया है। ये बात किसने कहा है? महात्मा गांधी। क्योंकि जानते हो पहले लोगों को एकजुट करने में बड़ी परेशानी होती है। मान लीजिए कोई पटना में रहता है और दिल्ली वाले आदमी को जाके समझाना है कि देश के लिए एक हो जाओ, तो दिक्कत होगा कि नहीं? तो इसके लिए ट्रेन काम आया। अंग्रेजों ने अपने लिए ट्रेन बनाया कि हम इससे व्यापार करेंगे। हम भारतीयों ने क्या किया, उसी ट्रेन में बैठ करके छिप करके आज चले जाते थे दूसरे राज्य में, वहाँ के लोगों को समझा के फिर उसी ट्रेन से वापस आ जाते थे। ठीक है, तो ये महात्मा गांधी ने कहा था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में रेलवे की स्थापना कब हुई थी? तो भारत में रेलवे की स्थापना आपको बताए थे ना उन्नीस सौ तिरपन में। ये रट लीजिए, ये भी दो तीन बार पूछा है, मस्ट वी वी आई है तिरपन में। आप कहिएगा सर कितना किलोमीटर पहली बार रेल चला होगा? तो चौंतीस किलोमीटर चला था। कितना किलोमीटर? चौंतीस किलोमीटर चला था। उस रेल का नाम था ब्लैक ब्यूटी। थी तो ब्लैक लेकिन बड़ी खूबसूरत थी, तो ब्लैक ब्यूटी, ये आप याद रखिएगा। चौंतीस किलोमीटर कहाँ से कहाँ तक चला था? तो मुंबई से थाने। कहाँ तक? मुंबई से थाने। अब कहिएगा ये कहाँ है? ये मुंबई महाराष्ट्र वाला है, महाराष्ट्र में भी है, इंडिया के मैप में इधर है मुंबई और थाने, चौंतीस किलोमीटर चला था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन यहाँ पे बता, वैसे ये लिख भी दिए हैं उन्नीस सौ तिरपन में मुंबई से थाने चौंतीस किलोमीटर रेलवे लाइन है। ठीक है, उसके बाद से इकतीस मार्च दो हज़ार पंद्रह तक ये छाछठ हज़ार तीस किलोमीटर भारतीय रेलवे दल हो गया, यानी ये वाला मिस्टेक हो गया। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिए तो क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से किस वर्ष सबसे पहला रेडियो कार्यक्रम प्रसारित हुआ? सबसे पहली बार रेडियो उन्नीस सौ तेईस में हुआ था, याद रखिएगा बजाने वाला रेडियो जो है ना उन्नीस सौ तेईस में हुआ था। अगला देखिए यहाँ पे लिख भी दिए हैं कि भारत में रेडियो का प्रसार उन्नीस सौ तेईस में किसके द्वारा, तो भाई जो डेवलप होगा वही ना पहले रेडियो सुनेगा, गाना वाना बने। तो आप बताइए जितना भी फिल्म के हीरो हीरोइन होते हैं वो कहाँ के होते हैं? मुंबई के, तो रेडियो वेडियो वहीं बजेगा। तो ऐसे याद रख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा रेडियो मुंबई से शुरू हुआ था उन्नीस सौ तेईस में। ठीक है, अब बात करते हैं रेडियो का नाम बदल दिया गया। उन्नीस सौ छत्तीस में ऑल इंडिया रेडियो के स्थान पर आकाशवाणी रख दिया गया। पहले के समाचार में बोला जाता है कि ये आकाशवाणी का पटना केंद्र है, तो ये उन्नीस सौ सत्तावन में रख दिया गया था। ठीक है, उन्नीस सौ सत्तावन में एक नाम बदल के आकाशवाणी रख दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, भारत में चार महानगरों को जोड़ने वाले को क्या बोलते हैं? स्वर्णिम चतुर्भुज बोलते हैं, जिसकी लंबाई कितनी है आप अभी कमेंट में बताइए। कमेंट करने से बाबू आपको याद हो जाता है, कमेंट करते रहिए। नागपुर योजना किस परिवहन से संबंधित है? तो आप बताइए sadak parivahan है ना नागपुर योजना। ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। वैसे बताइए कि नागपुर सड़क योजना की शुरुआत कब हुई थी? ठीक है, आपको बताए थे उन्नीस सौ तिरालीस, याद रखिएगा सड़क योजना उन्नीस सौ तिरालीस, यहाँ लिख भी दिए हैं नागपुर सड़क योजना।
चलिए अब देखिए भारतीय रेलवे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारतीय रेलवे प्रणाली को कितने मंडलों में तोड़ा गया है, कितने जोन में कह सकते हो, तो 16 जोन में। आप कहिएगा ये जोन क्या होता है, तो मान लीजिए कि इस पूरे भारत में बहुत सारी ट्रेनें चल रही है और ट्रेन में मान लो कि कोई कोई दुर्घटना हो गया तो जा करके कहीं कंप्लेन करोगे ना, तो मान लीजिए एक ही जगह ऑफिस रहेगा, मान लीजिए कुछ देर के लिए कि दिल्ली में एक ऑफिस है, तो कहीं भी ट्रेन के साथ कोई भी दिक्कत आएगा तो जाएगा अब दिल्ली। इसीलिए हर क्षेत्र में ट्रेन के स्थिति को सुधारने के लिए हर क्षेत्र में जोन बना दिया गया। इसी तरह 16 गो जोन है। अब कहिएगा 16 जोन हमसे याद हो जाएगा सर, अभी याद हो जाएगा। चार गो महानगर आपको याद है, फिर हम आपको बताएंगे। चार गो महानगर, ऊपर था दिल्ली, इस साइड था मुंबई, इस साइड था कोलकाता और नीचे था चेन्नई। दिल्ली, यहाँ था कोलकाता, यहाँ था मुंबई और यहाँ था चेन्नई। अगर ये चार गो याद कर लेंगे तो हम 16 गो याद करा देंगे। देखिए कैसे, इसको ध्यान से देखिए। रेलवे जोन देखिए तो कितना इतना यहाँ पे पूरा का पूरा आपको 16 गो, वैसे अभी वर्तमान में 19 गो हो गया, जितना भाई जनसंख्या बढ़ेगा कंट्रोल होने में दिक्कत होगा। सुनिए ध्यान से, ऊपर, ऊपर को उत्तर बोलते हैं तो नीचे ऊपर आ उत्तर एक ही जैसे लिखा है ना, तो ऊपर को उत्तर बोलते हैं तो नीचे वाला क्या हो जाएगा, दक्षिण। दाहिने साइड पूरब, जिधर सूरज निकलता है वो पूरब, तो इस साइड पश्चिम। इतना याद हुआ। अब क्वेश्चन कैसे पूछेगा ये मामला है, तो कहेगा उत्तरी रेलवे जोन कहाँ है, तो ऊपर में दिल्ली था ना, तो दिल्ली हो जाएगा, ठीक। दक्षिण में क्या था, चेन्नई था, तो ये एकदम है कि नहीं सड़क मार्ग की तरह। इधर पश्चिम की बात करें तो मुंबई था, और पूरब की बात करें, इस साइड में पूरब है तो पूरब की बात करें तो कोलकाता था। लेकिन एक क्वेश्चन आपको और बता रहे हैं, आप बताइए इन सब चारों महानगरों में सबसे ज़्यादा फेमस लोग कहाँ रहते हैं? मुंबई में रहते हैं। सभी बड़े बड़े लोग, हीरो हीरोइन जितने भी होते हैं, कहाँ रहते हैं? मुंबई में। तो इसीलिए इस इतना नहीं महान था कि बीच वाला में जो जोन बनाएगा ना इसी को मुंबई, क्योंकि चारों में फेमस था मुंबई, तो बीच वाले मध्य जोन अगर पूछेगा बाबू, मध्य जोन तो मुंबई। इधर पूछेगा कौन सा पश्चिमी जोन तो मुंबई, इधर पूछेगा पूर्वी जोन तो कोलकाता, उत्तरी जोन, उत्तरी रेलवे जोन तो दिल्ली, और नीचे वाला चेन्नई। इतना आपको समझ में आया? अब आप थोड़ा सा इधर देखिए, अब ये आते हैं बीच वाला, इधर से बीच में एक पड़ता है तो ऊपर उत्तर होता है और उत्तर के मध्य में, तो इसे कहते हैं उत्तर मध्य रेलवे जोन। उत्तर है ऊपर है, ये वाला देखिए तो उत्तर है उत्तर के मध्य में, तो क्वेश्चन पूछेगा उत्तर मध्य रेलवे जोन कहाँ है, तो इलाहाबाद। इसमें का बाद याद रखिएगा, सिर्फ क्या याद रखिएगा, बाद। और दक्षिण का मध्य जोन सिकंदराबाद, तो ऊपर भी बाद और नीचे भी बाद, तो ऊपर हो गया इलाहाबाद, नीचे हो गया सिकंदराबाद। अब याद रखिए यहाँ पे इस साइड वाला पूरब के मध्य और पश्चिम के मध्य। तो क्वेश्चन पूछेगा, ये क्वेश्चन ना पूछेगा, कहा है कि बिहार बोर्ड का एग्जाम हो और बिहार वाले से क्वेश्चन नहीं पूछे तो ऐसा हो ही नहीं सकता है, क्योंकि ये बिहार में पड़ता है, ठीक है। तो क्वेश्चन कैसे पूछेगा कि पूछेगा पूर्वी, इधर पूरब पड़ता है ना, पूर्वी और मध्य, पूर्वी मध्य रेलवे जोन कहाँ है, तो याद रखिएगा हाजीपुर, इसमें पुर है ना, और पश्चिम मध्य में जबलपुर। तो ऊपर वाला में बाद था, यहाँ पे बाद था, ठीक है, और नीचे वाला दोनों साइड में पुर है, एक तरफ जबलपुर जो मध्य प्रदेश में है और एक तरफ ये हो जाएगा कौन सा आपका हाजीपुर, ठीक है। तो ये आपको याद हो गया होगा। अब एक और पुर है, अब बात करेगा इसका ई वाला रेलवे जोन क्या है सर, तो बताइए यहाँ से देखें तो ये ऊपर है कि नहीं, तो ऊपर वाले को उत्तर कहते हैं, और फिर ये इधर वाला है तो पश्चिम, तो उत्तर पश्चिम और उत्तर पश्चिम के मध्य में है तो इसे बोलते हैं उत्तर पश्चिम मध्य जोन। इसको क्या बोलते हैं, उत्तर पश्चिम मध्य जोन कहाँ है, तो ये याद रखिएगा जयपुर में है। कहाँ है, जयपुर में। तो इसको बोलेंगे उत्तर पूरब मध्य जोन गोरखपुर, तो इसमें भी पूर्व और इसमें भी पूर्व, जयपुर गोरखपुर, इलाहाबाद सिकंदराबाद, यहाँ पे देखिए जबलपुर हाजीपुर, तो ये आपको लगभग याद हो गया। अब बच गया दो तीन गो, तो इस साइड वाला तीन गो लगातार है रेलवे जोन, जैसे कोलकाता का मेट्रो, आपसे बोले क्वेश्चन, सबसे पहले मेट्रो की शुरुआत कहाँ हुई थी, जो मेट्रो ट्रेन थी तो दिल्ली से कोलकाता को जोड़ा गया था, ठीक है, तो मेट्रो ट्रेन। अब पूछेगा एक स्थापना कब हुआ था, तो मेट्रो माने मैट्रिक आ रहा है और मैट्रिक दसवां को बोलते हैं, तो उन्नीस सौ दस में इसकी स्थापना हुई थी मैट्रिक का यानी मेट्रो का, ठीक है। उसके बाद एक और रह गया दक्षिण, यहाँ पे देखिए नीचे दक्षिण है इधर पूरब है, तो दक्षिण पूरब मध्य जोन कोलकाता में है, ठीक। और एक और याद रखिएगा ये वाला दक्षिण, ये है दक्षिण पूरब, उसके बाद से मध्य वाला, ये भी पूछ सकता है आपको, ठीक है। दक्षिण पूर्वी रेलवे जोन ये हो गया, लेकिन दक्षिण पूर्वी मध्य जोन तो ये आपको हो जाएगा, आपको यहाँ ध्यान से देखिए क्वेश्चन हो जाएगा बिलासपुर, क्या हो जाएगा बिलासपुर, याद रखिएगा ये भी क्वेश्चन पूछेगा, तो है ना ये थोड़ा इंपॉर्टेंट। अब यहाँ क्वेश्चन देखिए, किस वर्ष भारत को इंटरनेट की सुविधा हुई थी, उन्नीस सौ अंठानवे में हुआ था, याद रखिएगा उन्नीस सौ अंठानवे में। अगला क्वेश्चन है कि मध्य पूर्वी रेलवे जोन का मुख्यालय कहाँ है, मध्य, मध्य में है और मध्य के पूरब साइड में है, तो मध्य और पूरब यहाँ आ रहा है, देखो तो बीच से जाना है तो पूरब इधर है और मध्य इधर है, तो पूरब वाले मध्य में हाजीपुर ना आता है, इधर जबलपुर इधर हाजीपुर, तो ये वाला आंसर आपका हो जाएगा। चलिए, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या फोर किन्हें कहा जाता है, फोर किसे कहा जाता है, ऐसे था ऐसे, यहाँ से एक वाला इसको एक बोलते हैं, इसको दो बोलते हैं, इसको तीन, इसको चार, तो यहाँ मुंबई से चेन्नई को बोला जाता है, चेन्नई से मुंबई या मुंबई से चेन्नई को ये बोला जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है भारत में विश्व का सर्वोच्च सड़क यह कहाँ है, तो आपको पता होना चाहिए कि सर्वोच्च माने सबसे ऊंचा सड़क, तो सबसे ऊंचा सड़क जाहिर सी बात है पहाड़ पर होगा, तो लेह और मनाली कहाँ पे है, ऊपर वाले इलाका में है, भारत के सर जो है उसी पर है।
ये क्वेश्चन देखो आपको कैसे याद करा रहे हैं। कोकण, कोकण रेल किन राज्यों से गुजरता है, ये क्वेश्चन है। तो आप बताइए, देखिए कि कितना रिस्क लेके चल रहा है ना यहाँ पे रेलवे, है कि नहीं। तो कोकण रेलवे का मतलब होता है, इसको डायरेक्ट ऐसे समझ लीजिए, ठीक, कि भारत के मैप में यहाँ से आप गुजरात से चल दीजिए, गुजरात से ऐसे महाराष्ट्र से चलते चलते सिर्फ बाउंड्री पर जाएगा, इसी को कहते हैं कोकण रेलवे, ठीक है। तो ये महाराष्ट्र से भी गुजरेगा, यहाँ महाराष्ट्र है, यहाँ पे है कर्नाटक, यहाँ पे है केरल, इससे ये होकर के गुजरेगा। और यहाँ पे जाते जाते इतना रिस्क है, बहुत सारा पुल पार करता है, बहुत सारा सुरंग, लगभग इक्यानवे बानवे को सुरंग पार करता है, ठीक है। तो बहुत रिस्क होता है। यहाँ नीचे लिखे भी होंगे इसके बारे में, देखिए यहाँ पे उन्नीस सौ अंठानवे में ये भी शुरू किया गया था रेलवे कोकण, जो 760 किलोमीटर है। ऐसे मैप बनेगा भारत का तो यहाँ 760 किलोमीटर ये पूरा रेलवे चली है, जिसमें कितने नदियों को पार करना है, 146 नदी को पार करती है, नदी धाराओं को, दो सौ, दो हज़ार पुल को। और ये पूछा है कितने सुरंग को, तो इक्यानवे गो सुरंग, जिसमें सबसे बड़ा सुरंग छः पॉइंट पाँच यानी साढ़े छः किलोमीटर लंबा सुरंग है, ठीक है, ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, और सेशन को शेयर भी कर दीजिए, क्योंकि हम शेयर करने को नहीं बोल रहे हैं, तो थोड़ा सा आपकी भी जिम्मेदारी बनती है, अगर हम जिम्मेदारी चल रहे हैं लेकर के। तो निम्नलिखित में से कौन एक सशक्त माध्यम है जिसमें कंप्यूटर पर सूचना एकत्रित करता है? तो कंप्यूटर पर इंटरनेट के माध्यम से आप कुछ भी सूचना ले ले रहे हैं कि नहीं, कि कौन जेल गया, कौन आया, कौन क्या हुआ, इंटरनेट के माध्यम से सूचना मिल जा रहा है, ठीक है। अब देखिए स्थानीय जल मार्ग, सबसे पहले स्थानीय जल मार्ग प्राधिकरण की स्थापना याद रखिएगा उन्नीस सौ छियासी में, ये आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। राष्ट्रीय जल मार्ग का विकास करता है, ठीक है, अनु अनुरक्षण होगा, अनुरक्षण ही लिखा, अनुरक्षण के लिए स्थानीय जल मार्ग का प्राधिकरण स्थापित हुआ है। भारत में कौन दो स्थान जो है राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या दो से जुड़े हुए हैं? तो आप बताइए कि आपको बताया था ना राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या दो क्या होता है, यहाँ ये तो जल मार्ग हो जाएगा, आपको बता दे रहे हैं। जब ऐसे आप बनाए थे तो यहाँ से अमृतसर से ये हो गया था दिल्ली, और दिल्ली से कोलकाता, तो दिल्ली से कोलकाता दो नंबर है, ये एक नंबर है। एक नंबर जो है ना वो स्वर्ण चतुर्भुज में नहीं आता है, तो दिल्ली से कोलकाता कहीं है जी, दिल्ली से कोलकाता नहीं दिया है। अच्छा ये जल मार्ग है, सॉरी सॉरी हम सड़क मार्ग बता दिए थे, जल मार्ग पहले आपको समझा दें। देखिए जल मार्ग को याद करने के लिए भी यहाँ पे एन एच वन हो गया ये वाला, और एन एच टू, ये एन एच वन का नाम क्या है तो याद रखिएगा, एन एच वन होता है इलाहाबाद से सदिया तक, और एन एच टू सदिया से डोबरी, ठीक, और एन एच थ्री हो जाएगा कोट्टापुरम से कोलम, और एन एच फोर हो जाएगा काकीनाडा से मरकपम। ये चीज़ें आप याद रखेंगे।
अब इसका ट्रिक क्या है सर, इतना याद लंबा करना है तो ध्यान से समझिएगा। यहाँ देखो, मान लीजिए कि आपको याद करना है इस बार, जानते हो क्या, सड़क मार्ग नहीं याद करना है, अब आपको याद करना है जल मार्ग। जल मार्ग पहली बार कहाँ से कहाँ तक बना था, सुनो, इलाहाबाद से सदिया। अब इसका ट्रिक क्या है, तो मान लीजिए कि एक काकी है, थोड़ा देर के लिए क्या मान लीजिए एक काकी है। अब काकी लास्ट स्टेज में मरने वाली है, तो उनकी इच्छा है कि उनके जो पोते हैं, नाती हैं, जो भी है, उनकी शादी हो जाए। अब लड़का ज़बरदस्ती करेगा शादी, और जब ज़बरदस्ती से करेगा शादी तो देखो बेचारा क्या क्या कहेगा, कहेगा या अल्लाह अब हमें हल्दी लगने वाला है, हल्दी लगने वाला है, अब किसी तरह शादी करके क्या हो जाएंगे, डूब जाएंगे, ठीक है। अब डूब जाएंगे तो सबका कोटा पूरा हो जाएगा ना, ठीक है। और क्यों, क्योंकि काकी मरने वाली है, तो काकी नाड़ा और मर कप्पम, याद रहेगा ये। तो पहला हो जाएगा या अल्लाह, इलाहाबाद से हल्दिया लगने वाला तो हल्दिया, शादी करके डूबेंगे तो सदिया से डूब रही, कोटा पूरा हो गया तो कोटापुरम और कोलम। काकी नाड़ा, काकी मरने वाली है तो काकी से काकी नाड़ा और मर से मर कप्पम, ठीक है। इसकी लंबाई भी आप याद रखिएगा, 1620 किलोमीटर पहला है, ठीक। तो इन नंबर की तरह याद रखिए ना, याद हो जाएगा। किसी का नंबर याद रखिएगा, 1620, 891, 205, ठीक, और ये याद रखिएगा 1095। ये चार ही को पूछता है, ये इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं कि जहाज, पानी वाले जहाज रुकती है उसे बंदरगाह कहते हैं। जहाँ रुकती है, जैसे कि रेल जहाँ रुकती है उसे रेलवे स्टेशन, तो पानी वाली जहाँ जहाज रुकती है उसे क्या कहते हैं, बंदरगाह कहते हैं। तो भारत में सबसे पहले ये वाला देखिए, कांडला बंदरगाह कर्नाटक में, ये याद रख लीजिएगा। मुंबई बंदरगाह मुंबई में ही है, जिसको जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह भी कहते हैं। ये क्वेश्चन पूछा है कि किस बंदरगाह को जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह कहते हैं। इतना ना मुंबई में भीड़ हो जाता है फिल्म बनने के कारण कि यहाँ नहाने में दिक्कत हो जाता है, तो इसी के साइड में एक व्यवस्था कर दिया गया, मुंबई के साइड में ही नवाह सेवा, यानी कि नहाने के लिए बना दिया गया। तो मुंबई में दिक्कत हुआ तो नवाह सेवा कहाँ है, मुंबई में है। सबसे बड़ा बंदरगाह कौन है, तो मुंबई बंदरगाह है भाई, यहाँ पे सबसे ज़्यादा भीड़ भी होता है। उसके बाद से गोवा में, यहाँ देखिए गोवा में मुर्म गोवा, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद से बात करें हम, यहाँ पे देखिए कर्नाटक में मंगलोर हो जाएगा, ये कट गया है थोड़ा सा, कर्नाटक में क्या हो जाएगा, मंगलोर हो जाएगा। अब यहाँ देखिए तमिलनाडु की बात करें तो तमिलनाडु में चेन्नई हो जाएगा, उसके बाद से आ, क्या बोलते हैं, तूतीकोरिन हो जाएगा, ये अलग बंदरगाह है। आंध्र प्रदेश वगैरह विशाखापट्टनम इधर हो जाएगा। और हाँ, यहाँ उड़ीसा वाला पूछा है। अब ये सर उड़ीसा कैसे याद रखेंगे, तो उड़ीसा, उड़ी लिखा है ना, और उड़ी, तो आप बताइए कि कोई चीज़ उड़ता है तो कौन उड़ता है, परी उड़ता है। लेकिन परी नहीं याद रखना है, पापा की परी नहीं, पारा याद रखना है। तो पूछेगा पारा द्वीप कहाँ है, तो उड़ीसा में है। कहाँ पे है, उड़ीसा में है। और कोलकाता में कोलकाता वाला है, ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। चलिए यहाँ देखिए प्रसिद्ध नेहरू ट्रॉफी प्रसिद्ध नेहरू ट्रॉफी यानी कि पुरस्कार है, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं बलाम काली, किस राज्य में है? तो ये पता है किस राज्य में है? केरल में है। किस राज्य में है? केरल में है। क्योंकि आपको पता है, देखिएगा नाव का रेस लगाया जाता है के, केरल में। आप लोग बाबी बागी मूवी देखे हैं ना, उसमें नाव पर बैठ के रेस, वो केरल का सीन है। कहाँ का सीन है? केरल का सीन है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, द्वीप प्रदेश सहित भारत के तट की अनुमानित लंबाई। भारत है और भारत के तट माने किनारा, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक जितना पानी के किनारा है ये कितना किलोमीटर है द्वीप प्रदेश के सहित। द्वीप माने होता है जो छोटा छोटा है ना, अपना अपना ही अधिकार है, तो इसका भी किलोमीटर नाप लीजिए, इसका भी किनारे वाला पानी में जो है इसका इसका सबको जोड़ करके कितना है, तो याद रखिएगा पचहत्तर सौ सोलह, कहीं कहीं आपकी किताब में दिया है पचहत्तर सौ सत्रह, यानी कि सात हजार पाँच सौ सत्रह आप याद रखेंगे। पूरा किनारा है, इसको तट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? तट। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन, भारत में वायु परिवहन कब प्रारंभ हुआ? सबसे पहले भारत में आप बताइए वायु परिवहन माने कि हवाई जहाज की शुरुआत कब हुई थी? आप सड़क पढ़ लिए, आप रेलवे पढ़ लिए, ठीक है, अब आप पढ़ रहे हैं कौन, आप जल भी पढ़ लिए, क्या पढ़ लिए? वाटर पढ़ लिए। अब आप पढ़ रहे हैं वायु, ठीक है, एयर पढ़ रहे हैं, वायु यानी कि जो ऊपर जहाज चलती है उसकी शुरुआत उन्नीस सौ ग्यारह में कब हुई थी? उन्नीस सौ ग्यारह में, इसको आप याद रखेंगे। अब कहाँ से कहाँ तक? तो पहली बार इलाहाबाद से नैनी दस किलोमीटर हवाई जहाज चलाया गया। कौन से काम के लिए? डाक सेवा के लिए चलाया गया था। कौन से काम के लिए? डाक सेवा के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में हवाई अड्डा का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? तो ये पचास में नहीं किया गया, इक्यावन में भी नहीं किया गया, ठीक है, एक मिनट, तिरपन हो जाएगा। कब हो जाएगा? Fifty three, nineteen fifty three में परिवहन का राष्ट्रीयकरण किया गया। और इस तरह से यहाँ दो गो परिवहन हुआ। कौन कौन? परिवहन का मतलब होता है वायु मार्ग, ठीक है, वायु मार्ग परिवहन, परिवहन का मतलब वायु मार्ग नहीं होता है, वायु मार्ग का रास्ता, ठीक है। इंडिया लिमिटेड और इंडिया एयरलाइंस ये दो हिस्सा में टूटा था, ठीक है। अब आते हैं इकतीस नंबर क्वेश्चन। अब तो मार्ग में हम लोग सब पढ़ लिए, अब पाइपलाइन पढ़ लेते हैं। आप कहिएगा सर ये भी रास्ता है कहाँ? हाँ जी, पाइपलाइन भी रास्ता है। इससे दूर से पाइप के माध्यम से तेल भेजा जाता है। मान लीजिए किसी अलग देश से लाना हो तो बहुत पैसा लग जाएगा ना, भाड़ा ही ज़्यादा लग जाएगा, तो इसके लिए उस देश से अपने देश में एक पाइपलाइन बिछा दिया गया, ठीक है, और बिछा करके जितने की जरूरत है यहाँ से पाइप खोल दो, यहाँ से तेल पहुँच जाएगा, फिर ख़त्म हो जाएगा, पैसा आप जितना दिए उतना का मिल जाएगा, इधर से फिर क्या हो जाता है, बंद हो जाता है। यही है पाइपलाइन। तो भारत में भी एक राज्य से दूसरे राज्य में पाइपलाइन को जोड़ा गया था। तो सबसे यहाँ बोल रहा है कि भारत में निर्मित पहली कच्चे तेल की पाइप, ठीक है, तो ये हो जाएगा नरकटिया नूनमती से बरौनी, बरौनी बिहार में पड़ता है और ये वाला पड़ता है असम में, तो असम से बरौनी ये खोजा गया था। अब देखिए एक और है, एच बी जे पाइपलाइन कई बार पूछा है, ठीक है। H B J pipeline, H B J का मतलब एच से हो जाएगा हजीरा, बी से बीजापुर और जे से जगदीशपुर। हजीरा है गुजरात में, बीजापुर है मध्य प्रदेश में, और ये जगदीशपुर है आपका यूपी में, ठीक है। यहाँ पे हम आपको पाइपलाइन बता दिए हैं। अब ये तो दिख नहीं रहा है, थोड़ा बहुत दिख रहा है, तो इसको एक बार कम से कम इतना के लिए आप अपने क्वालिटी को बढ़ा लीजिए, ठीक है। आपको थोड़ा समझा दें, देखिए ये वाला है एच बी जे पाइपलाइन, यहाँ पे दिया है ना, और इधर वाला है ये वाला जो पाइपलाइन है इसको बोलते हैं उत्तर पूर्वी पाइपलाइन हो जाएगा। कौन? उत्तर पूर्वी। ये हो जाएगा यहाँ से, यहाँ हो जाएगा असम से इस तरह से इलाका में ये तीस पाइपलाइन है, तीसरा पाइपलाइन ये है। तो यहाँ पे आपको पूरा का पूरा लिख दिए हैं। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, भारत में पहली बार टेलीविजन सेवा, टेलीफोन वाला सेवा की शुरुआत कब हुआ था? उन्नीस सौ उनसठ में हुआ था, ये याद रखेंगे, ठीक है। आज का लास्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन से पहले आप सेशन को शेयर कीजिए। टीवी को ऑल इंडिया रेडियो से विगलित कर नाम लिखा गया, मैंने एक में मिला करके क्या नाम रख दिया गया, तो यहाँ देखिए विगलित करके दूरदर्शन रखा गया था, ठीक है। पहले दूरदर्शन चल रहा था। आज का ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ और इसमें के बारे में थोड़ा सा देख भी लो, ठीक है, कि यहाँ पे उन्नीस सौ छिहत्तर में इस टीवी का नाम दूरदर्शन कर दिया गया। दूरदर्शन माने दूर के वस्तुओं को आपके दर्शन कराता है, न्यूज़ सुनाता है ना, इसीलिए इसका नाम दूरदर्शन रख दिया गया। तो उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा आज का जियोग्राफी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, जो कई बार एग्जाम में पूछा है, दस साल का पूरा निचोड़ हम ला करके रख दिए हैं, ठीक है, बहुत ही मज़ेदार तरीका से। तो इसको एक बार सेशन को शेयर कर दो और लाइक के बटन को भी दबा दो। फिर कल से ही हम लोग अगला बुक ज्योग्राफी का शुरू करेंगे और हिस्ट्री का दोनों साथों साथ चलेगा, ठीक है। उसके बाद से आपका ये कंप्लीट हो जाएगा, चार से पाँच दिन में कंप्लीट करेंगे। कितना दिन में? चार से पाँच दिन में। और आपकी तैयारी बहुत शानदार होगी और दो दिन में आपको सब्जेक्टिव भी मिल जाएगा, उसके लिए भी टेंशन नहीं लेना है। तो फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।